Hello everyone, welcome to Conceptlibrary.in। देखिए, हम Profit and Loss series का जो SSC CGL में प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चन को धीरे धीरे अटेम्प्ट कर रहे हैं। अ, तो देखिए, हमारा आज का क्वेश्चन है, अ, ये भी SSC CGL 2019 में ही पूछा हुआ है, 4 जून का जो थर्ड शिफ्ट था उसमें। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं। देखिए, क्वेश्चन में बोल रहा है कि the income of A is 25% more than B, ठीक है, मतलब more than the income of B. जो बी का इनकम है उससे 25% ज़्यादा है ए का इनकम। और कह रहा है the income of C is 65% less than the sum of A and B's income. मतलब ए और बी का जो कंबाइन इनकम है उससे 65% कम है सी का इनकम। तो पूछ रहा है कि सी का जो इनकम है वो ए के इनकम से कितना परसेंट कम है, what percent the income of C is less than the income of A. ठीक है, इस क्वेश्चन को बड़े आराम से बेसिक कॉन्सेप्ट से ही करेंगे। ठीक है, देखिए क्या करना है कि सबसे पहले 25% ज़्यादा है ए का इनकम, तो 25% का फ्रैक्शन वैल्यू 1/4 होता है। ठीक, तो देखिए अगर बी का जो इनकम है, बी का इनकम अगर आप उसको 4 कंसिडर करेंगे तो जो ए का इनकम हो जाएगा वो इससे 25% ज़्यादा हो जाएगा। तो 4 का 25% ज़्यादा का मतलब 4 प्लस 1, तो ये हो गया 5। ठीक है, तो आपको यहाँ से ए का इनकम मिला फोर, सॉरी, अ, फाइव और बी का इनकम मिला 4। अब देखिए सी का इनकम जो है वो ए और बी के कंबाइंड इनकम का 65% कम है, 65% लेस। ठीक, तो 65% कम का मतलब कितना हुआ, 35%। अगर 65% कम है तो इसका मतलब कि 35% बचा। तो हम ये लिख सकते हैं कि जो सी का इनकम है, सी का इनकम वो ए और बी का मात्र 35% है। ठीक, तो देखिए ए और बी का आप निकाल सकते हैं बड़े आराम से, क्योंकि, अ, यहाँ पे ए का 5 है, बी का 4 है, सम करेंगे तो ये हो जाएगा 5 और 4 9, और इसका 35% निकालेंगे जब आप तो 100 से डिवाइड कर देंगे। ये हम लोग सी का इनकम फाइंड कर रहे हैं अभी, तो ये हो जाएगा 5 से काटिए तो ये हो जाएगा 7 और ये हो जाएगा 20, तो ये हो जाएगा 63/20। समझ में आ रहा है, ये सी का इनकम आ जाएगा। ठीक, तो इसको अब देखिए ये जो 63/20 है ये सी का इनकम है। अब निकालना है आपको कि ये ए से कितना कम है, समझ रहे हैं आप। तो पहले आप ये निकाल लीजिए कि ये ए का कितना परसेंट है। तो ए का कितना परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, ए का कितना परसेंट है, ये हो जाएगा 63/20, ये सी का इनकम हो गया, अपॉन किससे निकालना है परसेंट, ए से निकालना है, तो ए का 5 है, सही बात है, मल्टीप्लाई 100 से करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखिए ये, आ, 20 और 5 ये 100 हो जाएगा, ये दोनों इससे कट जाएगा, तो 63%।
मतलब कि जो सी का इनकम है वो sixty three percent of A है। हम लोग यही निकाले ना, जो सी का इनकम है उसका Percentage निकाले ए के रेफरेंस में, तो सी का जो इनकम है वो sixty three percent of A है, ठीक। तो इस अब ए का सिक्सटी थ्री परसेंट है तो कितना कम हुआ, तो सौ में से तिरसठ घटा देंगे तो ये आ जाएगा थर्टी सेवन परसेंट। ये हमारा आंसर है। ये समझ रहे हैं आप, सी का जो इनकम है वो है सिक्सटी थ्री बाई ट्वेंटी, ठीक। अब ये ए का कितना परसेंट है, तो निकालने के लिए क्या करते हैं, सिक्सटी थ्री बाई ट्वेंटी, ए की इनकम पाँच है तो ये पाँच से का कितना परसेंट है, तो इतना बटे पाँच, मतलब सिक्सटी थ्री बाई ट्वेंटी बटे पाँच गुणे सौ, यही किया हम यहाँ पे, तो तिरसठ परसेंट आ गया। इसका मतलब सी का जो इनकम है वो ए का तिरसठ परसेंट है, ठीक। अब ए का तिरसठ परसेंट है तो कम कितना हुआ, जो बच गया, मतलब सैंतीस परसेंट। तो ये हमारा जो सी है ये हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन मिलते हैं, thank you.